तो गाइस यहाँ पे हमने अभी अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ पे battery Drain Test किया था इन सारे फ़ोन्स का। अब हम लोग लेकर के आ गए हैं battery charging test और ये सारी फ़ोन से देख आप लीजिए। लेकिन दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में एक बहुत ही स्पेशल चीज़ होने वाली है जो अभी तक की नॉर्मली चार्जिंग टेस्ट में आपको किसी और वीडियोज़ में देखने को नहीं मिलता था। जी हाँ दोस्तों, हमने यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं Watt Meter का, और जो शुरुआत के 15 मिनट्स होते हैं ना जिसमें कि फ़ोन बहुत ज़्यादा फास्ट चार्ज होता है, वो हम आपको यहाँ पे चेक करके दिखाएंगे Watt Meter से वन बाय वन करके सारे चार्जर को इसके अंदर प्लग इन करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि भाई आखिरकार ये कितने वॉट से जो फ़ोन है उसको चार्ज कर रहा है। तो फिर गाइस चलिए फिर सोच क्या रहे हैं, करते वीडियो को स्टार्ट। और जिन लोगों ने हमारा वो battery Drain Test नहीं देखा ना, बहुत ही बढ़िया आप लोगों ने उस पर रिस्पॉन्स दिया है, so thank you guys a lot. और अगर नहीं देखा है तो जाके देखिए, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी उसका लिंक दे दिया है। तो चलिए now let's start the battery charging test with watt meter. तो गाइस यहाँ पे हम लोग आ गए हैं चार्जिंग टेस्ट की तरफ और देखिए भाई सारे ही फ़ोन में मैंने यहाँ पे चार्जिंग लगा के प्लग ऑन कर दिया है। लेकिन गाइस शुरुआत के फिफ्टीन मिनट्स तक की हम इसको चार्ज होने देंगे और फिफ्टीन मिनट्स के अंदर ही हम लोग जरा चेक करते हैं Watt Meter में कि कौन सा फ़ोन किस स्पीड से चार्ज हो रहा है। सबसे पहले poco x2 का चार्जर प्लग इन है हमारे Watt Meter में, तो आप देख सकते हैं वो 19 वॉट, 19.40 या कभी-कभी 18 पे आ जा रहा है। एक चीज़ आपको मैं बता दूं, 2-3 वॉट के आसपास का डिफरेंस यहाँ पे फॉल्टली आपको देखने को मिल सकता है, 2-3 वॉट ही, उससे ज़्यादा नहीं। ऐसा जब मैंने Watt Meter परचेज़ किया था तो उसके नीचे लिखा हुआ था, ठीक है। इसके बाद हमने सैमसंग का चार्जर लगाया, 25 वॉट का चार्जर है गाइस, और ये देखिए 24 वॉट की स्पीड से चार्ज कर रहा है डिवाइस को। तो आप देखिए सैमसंग भी भाई शुरुआत के 15 मिनट्स तो ऐसे होते हैं जब आपका डिवाइस बिल्कुल चार्ज नहीं होता है, जितना जल्दी चार्ज हो जाए उतना ही बढ़िया है। और इसमें सारे के सारे डिवाइस यहाँ पे फुल कैपेसिटी से चार्ज होने चाहिए, लेकिन भाई पोको के साथ में ऐसा नहीं हो रहा है। इसके बाद देखिए realme X2 का हमने यहाँ पे चार्जर हमने यहाँ पे प्लग इन किया है, और realme X2 का चार्जर एक्चुअल में 30 वॉट का है, लेकिन हम यहाँ पे देख रहे हैं कि भाई, अ, शायद से वो जो 2-3, अ, वॉट का जो डिफरेंस है ना वही है। यहाँ पे ये 30 वॉट का है तो लमसम में 29 या 30 वॉट की स्पीड से यहाँ पे ये चार्ज कर रहा होगा, लेकिन यहाँ पे हमें दिखा रहा है 33 वॉट। और ऐसा अगर है तो हमारे जो दूसरे रियलमी के डिवाइसेस हैं जो कि सेम जो है, अ, चार्जिंग स्पीड के साथ में आते हैं, वो भी इसी स्पीड से चार्ज होने चाहिए। तो देखिए इसके बाद हमने realme 6 Pro का चार्जर हमने प्लग इन किया है और देखिए वो भी उसी स्पीड से चार्ज हो रहा है जिस स्पीड से realme X2 का चार्जर, अ, फ़ोन को चार्ज कर रहा था। तो ये क्लियरली आप देख सकते हैं। इसके बाद हमने realme 6 का चार्जर जो कि सेम है realme 6 Pro वाला, उसको हमने यहाँ पे प्लग इन किया है और देखिए गाइस इसमें भी आउटपुट हमें वही सेम देखने को मिल रहा है। तो भाई रियलमी के डिवाइसेस काफ़ी अपनी कैपेसिटी के हिसाब से काफ़ी अच्छी तरीके से चार्ज हो रहे हैं गाइस। लेकिन दोस्तों एक यहाँ पे जो प्रॉब्लम है ना वो आपको दिखाता हूँ। इसके बाद मैंने Redmi Note 9 Pro Max का यहाँ पे चार्जर प्लग इन किया है और देखिए यहाँ पे चार्ज टर्बो लिख करके आ रहा है Redmi Note 9 Pro Max में। तो मतलब कि चार्ज टर-, चार्ज टर्बो का मतलब 33 वॉट की स्पीड के साथ में वो चार्ज तो हो, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हो रहा गाइस। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे गाइस ये काफ़ी ज़्यादा कम है, केवल 18.51 वॉट की स्पीड के साथ में चार्ज हो रहा है। और आप देख सकते हैं पहले 11% था, अभी 13% हुआ है, that's it. यहाँ पे चार्जिंग स्पीड काफ़ी स्लो है और जब मैं 15 मिनट्स के बाद आपको रिजल्ट दिखाऊंगा ना कितने फ़ोन चार्ज हो चुके हैं, उसमें आपको विजिबल होगा। इसके बाद मैंने poco m2 pro का चार्जर लगाया, वो भी लमसम में वैसे ही दे रहा है, वही 18 या 19%। और इसके बाद हम लोग यहाँ पे लगाएंगे 18 वॉट का charger Moto one fusion plus के साथ में। और गाइज अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ यार क्या करो, लाइक they दो, ज़रूर से ज़रूर लाइक करिएगा ज़रूर, ठीक है। तो गाइस देखिए Moto one fusion plus 18 watt का चा-, 18 वॉट का चार्जर है और शुरुआत के 15 मिनट्स के अंदर एटलीस्ट वो भैया 17.34 वॉट की स्पीड से चार्ज हो रहा है। ब-, और मुझे नहीं समझ में आ रहा कि ये रेडमी वाले और पोको वाले ऐसा क्यों कर रहे हैं कि जो उनकी कैपेसिटी है फुल कैपेसिटी में वो चार्ज नहीं एक्सेप्ट कर रहा है, क्या प्रॉब्लम है I don't know. लेकिन रियलमी तो काफ़ी ज़्यादा फास्ट है। देखिए 15 मिनट्स हो चुका है और यहाँ पे टेस्ट रिजल्ट्स में हमारे वॉट, अ, मीटर का जो रिजल्ट था वो ना विजिबल है। देखिए Moto one fusion plus 21% और poco m2 pro दोनों में लमसम में सेम ही बैटरी और देखिए चार्ज भी सेम हुए हैं। हालांकि चार्जिंग, अ, चार्जर में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। poco m2 pro को ज़्यादा फास्ट चार्ज होना चाहिए था लेकिन ऐसा नहीं हुआ गाइस। अब ये क्या है इसके पीछे reason I don't know, but ये रीज़न था हमारे वॉट मीटर ने हमें क्लियरली बता दिया। उसके बाद में 30 मिनट्स के बाद में अगर आपको दिखाऊंगा तो लमसम में आप देखेंगे कि भैया यहाँ मोटो वन फ्यूजन प्लस और poco m2 pro आसपास में ही चले आ रहे हैं। और यहाँ देखिए poco x2 भी ना लमसम में वही है poco m2 pro की तरह, और Redmi Note 9 Pro Max भी, अ, वैसा ही परफॉर्म कर रहा है। लेकिन मोटो वन फ्यूजन ने काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस किया और सैमसंग तो भाई स्लो चार्ज हो रहा है लेकिन उसकी बैटरी भी ज़्यादा बड़ी है तो इसीलिए वहाँ पे परसेंटेज कम वहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, तो वो थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेगा चार्ज होने में। लेकिन गाइज अभी देखिए 1 आवर हो चुके हैं और 1 आवर में देखिए अभी भी मोटो वन फ्यूजन प्लस और poco m2 pro के बीच में बहुत ज़्यादा का डिफरेंस नहीं है गाइस। तो मतलब कि अभी तक तो जब तक 70% नहीं हुआ है तब तक तो स्पीड वही दे रहा है poco m2 pro charging में जो कि मोटो वन फ्यूजन प्लस वाला दे रहा है। और देखिए realme 6 या फिर रियलमी का कोई भी डिवाइस काफ़ी ज़्यादा फास्ट चार्ज हो रहा है। और मैं आपको बताऊं कि realme X2 actual में 90% चार्ज होने के बाद में थोड़ा स्लो चार्ज होना चालू करता है और वही realme 6 और 6 Pro 90% के बाद भी काफ़ी फास्ट चार्ज करते हैं as compare to realme X2। तो इसीलिए आप देख रहे हैं सबसे पहले realme 6 full charge हो चुका है 1 आवर 6 मिनट्स में, और इसके बाद जो फ़ोन चार्ज होगा वो मेरे हिसाब से realme 6 Pro होगा। और वही हुआ दोस्तों, यहाँ पे एक मिनट के बाद ही लमसम में 1 आवर सेवन, सेवन मिनट्स में realme 6 Pro भी चार्ज हो चुका है। गाइज अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा, और हाँ यहाँ पे हमने जो battery Drain Test किया था वो भी जाके आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद भैया realme X2 भी यहाँ पे फुल चार्ज हो चुका है 1 आवर 20 मिनट्स, और उसके बाद Poco X2 1 hour 27 minutes, और इसके बाद आती है बारी Redmi Note 9 Pro Max 1 hour 35 minutes, और इसके बाद में बारी आती है poco m2 pro की 1 आवर फिफ्टी, 59 मिनट्स। इसके बाद में, अ, भाई Moto one fusion plus 90% के बाद बहुत ज़्यादा स्लो हो चुका था गाइज, और 2 आवर 80 मिनट्स ले लिए केवल।
ये जो एक परसेंट था ना 99 से 100, वो तो और भी ज़्यादा था। तो गाइज़ यही था, अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड के साथ में, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा गाइस। तो guys this was it, I hope you like this video, do share it with your friends guys, thank you.